साल पंद्रहसो अठाइस अयोध्या में एक ऐसे स्थल पर मस्जित का निर्मान किया गया जिसे कुछ हिंदू अपने आराध्य देवता राम का जन्मस्थान मानते थे समझा जाता है कि मुगल समराट बाबर ने ये मस्जित बनवाई थी जिस कारण इसे बाबरी मस्जित के नाम से जाना जाता था 1855 यहां एक हिंदू मुस्लिम दंगा हुआ जिसके कारण मस्जित के सामने एक बाहरी घेरा बना दिया गया इस कारवाई ने हिंदूों को आंतरिक आंगन तक पहुँचने से रोक दिया जिससे उन्हें बाहरी आंगन में एक मंच पर प्रसाद चढ़ाने के लिए प्रेदित किया गया साल 1856-57 इस दोरान हनुमान गड़ी और बाबरी मस्जित के आसपास से एक सामप्रताइक दंगा हुआ एतिहासिक वृतान पताते हैं कि घटना से पहले मुसल्मानों और हिंदूों दोनों की पहुँच पूजा के लिए मस्जित क्षेत्र तक थी दंगा औपनिवेशिक सरकार को सत्ता हस्तांतन के साथ हुआ जिसके परिणाम स्वरूप मस्जित के बाहर एक इंट की दिवार की रेलिंग स्थापित की गई 1869 बृतानी शासकों ने विवादे तसल पर बार लगा दी और परिसर के भीतरी हिस्से में मुसलमानों को और बाहरी हिस्से में हिंदूओं को प्रार्थना करने की अनुमती दे दी 1885 महंत तरखुबर दास ने राम जन्मस्थान के महंत होने का धावा करते हुए एक मुकदमा दायर किया जिसे 1885 का मुकदमा के रुप से जाना जाता है उन्होंने बाहरी प्रांगण में राम जबूतरा पर मंदिर बनाने के लिए अनुमती मांगी 1934 1934 में एक सांपरदाई घटना घटी जिससे मस्चित को नुकसान पहुँचा हालांकि इसे बाद में बहाल कर दिया गया दस्तावेजों से पता चलता है कि आपनी वेशिक प्रशासन ने मस्चित की मरमत और नवीनी करण को मंदूरी दे दी साथ ही घटना के दौरान मस्चित को वे नुकसान के लिए हिंदूों पर जुर्माना लगाया गया 1949 मस्चिद में भगवान राम की मूर्थियां मिली कथे तोर पर कुछ हिंदूों ने ये मूर्थियां वहां रख दे थी सरकार साइट को विवादित क्षेत्र घोशित करती है और प्रवेश्टवार पर ताला लगा दे थी है 16 दिसंबर 1949 को केके नईयर ने उत्तर प्रदेश के ग्रही सचिफ गोविंद नारायन को बाबरी मस्चिद स्थल पर एक एतिहासिक मंदीर के बारे में सूचित किया बाद में नईयर भारतिये जनसंख के उमीदवार के रूप में लोगसभा के सद्र से बने 1984 1984 कुछ हिंदूों ने विश्व हिंदू परिशद के नित्रित्व में भगवान राम के जनमसल को मुक्त करने और वहां राम मंदिर का निर्मान करने के लिए एक समीती का गठन किया बाद में इस अभियान का नित्रित्व भारतिये जनता पार्टी के लालकृष्ण आडवानी ने संभाल लिया पहली रथ्यात्रा साल 1984 में बिहार के सिदा मढ़ी से शुरू हुई और अक्टूबर में अयोध्या पहुंची 1986 जिरह मजिस्ट्रेट ने हिंदूओं को प्रार्तना करने के लिए विवादित मस्जित के दर्वाजे पर से ताला खोलने का आदेश दिया मुसलमानों ने इसके विरोध में बाबरी मस्जित संखर्श समीती का गठन किया साल 1989 विश्व हिंदू परिशद ने राम मंदिर निर्मान के लिए अभ्यान तेज किया और विवादित सल के नस्दीग राम मंदिर का शिला न्यास किया साल 1990 विश्व हिंदू परिशद के कारेकरताओं ने बाबरी मस्जित को कुछ नुकसान पहुँचाया तत कालीन प्रधार मंत्री चंदर शेखर ने वारता के जरीए विवाद सुल्जाने के प्रयास किये मगर अगले वर्ष वारताएं विफल हो गए लालकृष्ण आडवानी ने आंदोलन के लिए समर्थन बढ़ाने के मकसद से गुजरात के सोमनात से अयुध्या तक रध्यात्र शुरू की इस बीच सामप्रदाइक दंगे भड़क उठे उन्नी सो बानवे विश्व हिंदू परिशद शिव सेना और भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं ने छे दिसंबर को बाबरी मस्चित को द्वस्त कर दिया इसके परिणाम स्वरूप देश भर में हिंदू और मुसल्मानों के बीच सामप्रदाइक दंगे भड़क उठे दंगों में 2000 से ज्यादा रोग मारे गए 1993 नरसिमा राव सरकार ने लगभग 68 एकड़ भूमी अधिगरहित करने के लिए एक अथ्यादेश जारी किया बाद में इसे एक कानून के रूप में पारित किया गया भारती जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश विधान सभाचुनाव के लिए अपने घोशना पत्र में राम मंदिर निर्मान के मुद्दे को शामिल करने से इंकार कर दिया विश्व हिंदु परिशद ने 15 मार्च से राम मंदिर निर्मान कारी शुरू करने की खोशना कर दी 13 मार्च 2002 सरवोच न्यायाले ने अपने फैसले में कहा कि अयुध्या में यतास्तिती पर करार रखी जाएगी और किसी को भी सरकार द्वारा अधिग्रहित जमीन पर शिला पूजन की अनुमती नहीं होगी केंद्र सरकार ने कहा कि अदारत के फैसले का पालन किया जाएगा अप्रैल 2003 में इलाहबाद हाई कोर्ट के निर्देश पर पुरा तात्विक सरविक्षन विभागने विवातित सलकी खुदाई शुरू की जून महीने तक खुदाई चलने के बाद आई रिपोर्ट में कहा गया कि उसमें मंदिर से मिलते जुलते अवशेश मिले हैं मैं 2003 सीबी आई ने 1992 में अयोध्या में बाबरी मस्चित गिराए जाने के मामले में ततकालिन उपप्रधान मंत्री लाल कृष्ण आडवानी समेट आठ लोगों के खिलाफ पूरक आरोप पत्र दाखिल किये अगस्त 2003 भाजपानेता और प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजबई और उपप्रधान मंत्री लाल कृष्ण आडवानी ने राम मंदिर निर्मान के लिए एक विशेश विधेक लाने के वीचपी के अनुरोद को अस्विकार कर दिया अप्रैल 2004 आडवानी ने अयोध्या में अस्थाई राम मंदिर में पूजा की और कहा कि मंदिर का निर्मान जरूर किया जाएगा 28 जुलाई 2005 लाल कृष्ण आडवानी बाबरी मस्चित विध्वंस मामले में प्राइब रेली की एक अदालत में पेश होए अदालत ने लाल कृष्ण आडवानी के खिलाफ आरोप तैय किये 20 अप्रैल 2006 कॉंग्रेस के नित्रित्व वाली यूपिय सरकार ने लिब्रहान आयोग के सामने लिखित बयान में आरोप लगाया कि बाबरी मस्चित को ढहाया जाना सुनियोजित शडेंतर का हिस्सा था और इसमें भाजपा, राष्टिया स्वयम सेवक संग, बजरंग दल और शिवसेना की मिली भगत थी 24 नवंबर 2009 लिब्रहान आयोग के रिपोर्ट संसत के दोनशद्नों में पेश होई आयोग ने अटल बिहारी वाजपई और मीडिया को दोशी ठहराया और नरसिम राव को क्लीन चिट दे दी 30 सितंबर 2010 इलाहबात उच्चन यायले की लखनो बेंच ने अयोध्या में विवादित भूमी को तीन हिस्सों में माट दिया 21 मार्च 2017 पूर्व मुख्यन याय धेश खेहर ने सभी पक्षों के बीच अदालत के बाहर समाधान का सुझाव दिया साल 2019 में ही सुप्रीम कोट ने पूरी विवादित जगह को राम डला को सौंपने का आदेश दिया वहीं सुन्य वक्षबोड को मस्चित बनाने के लिए पांच एकड़ जमीन आवंटित की साल 2020 पांच अगस्त को राम अंदिर के लिए भूमी पूजन का कारिकरम रखा गया 22 जनवरी 2024 नए राम अंदिर का अयोध्या में उद्खाटन होगा